अब तो इसका चोटा से टेस्ट लेते हैं उसमें पता करते हैं कि यह वाटरपूफ है या नहीं है तो आप देख सकते हो मैंने मोटर को बाल्टी में छोड़ दिया है उसके बाद यह मोटर लगातार घूम रही है राउंड ले रही है अब देखना है कितनी देर में रुकती ह इसको हमें कम से कम 25-30 सेकंड लिए इसको पानी में डालना है उसके बाद इसको भार निकालेंगे बार निकालने के बाद चेक करेंगे इसके अंदर पानी गया है यह वाटर प्रूफ रही है अगर इसके अंदर पानी चला गया है तो उसके बाद बेदर यह चल रही है तो वा झाल